Hello everyone, welcome back to the channel. तो जैसे कि SSC je का पेपर वन हो चुका है और पेपर टू की डेट आ चुकी है। पेपर टू की डेट हमारी फोर दिसंबर 2023 है। वहीं पर अगर हम बात करते हैं पेपर वन की, तो कुछ लोगों का कहना है कि पेपर ईजी से मॉडरेट के बीच में था, कुछ लोग कह रहे हैं कि मॉडरेट से डिफिकल्ट था, मतलब कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगा क्योंकि स्टेटमेंट के क्वेश्चन ज़्यादा आ गए थे, और कुछ लोगों को ईजी लग रहा है, कह रहे हैं कि पी वाई क्यू से बहुत ज़्यादा रिलेटेबल क्वेश्चन था, बस रीजनिंग थी थोड़ी सी टाइम टेकिंग थी, लेकिन पेपर मतलब ईजी था। तो इस पर डिपेंड करता है कि अब कट ऑफ अगर बहुत ज़्यादा लोगों को ईजी लगा है तो कट ऑफ ऊपर चली जाएगी, और अगर मॉडरेट से डिफिकल्ट के बीच में लगा है तो ओके कट ऑफ थोड़ी नॉर्मल रहेगी। तो ये डिपेंड करता है कि किस तरीके से लोगों ने पर, पेपर को परस्यू किया है। तो बट अगर देखा जाए तो 120 से 130 के बीच में जनरल कैटेगरी की कट ऑफ रहनी चाहिए। लेकिन अगर आप देखें तो फोर दिसंबर 2023 देखो दिन है, तो अगर हम देखें अक्टूबर में कल से भी दिन गिनते हैं तो हमारे पास 18 दिन अक्टूबर में है, नवंबर में हम बात करें तो 30 का महीना होता है तो 30 डेज़ वहाँ पर है, और अक्टूबर में चार को तो पेपर है तो तीन दिन दिसंबर में हमारे पास। तो अगर हम टोटल डेज़ की बात करें तो 51 डेज़ आपसे आपके पास आज से बचते हैं, तो ज़्यादा दिन नहीं है, 51 डेज़ है, दो महीने भी एग्जैक्ट नहीं है, साठ दिन भी नहीं है। तो अगर हम बात करें तो पेपर टू इतने ही करीब है। अगर हम बात करते हैं अक्टूबर में, तो अक्टूबर में एक बार हमारे पास दशहरा है, दशहरा एक फेस्टिवल हमारे पास आ रहा है। नवंबर में दिवाली है, कुछ लोग छठ पूजा भी मनाते हैं तो छठ पूजा है और दिवाली देखने को मिल रही है। तो ये सब इंपॉर्टेंट फेस्टिवल आ रहे हैं जिनकी वजह से अगर हम मान लो तो एक वीक की छुट्टी हो जाएगी, लोग कुछ लोग नहीं पढ़ पाएंगे भाई, कुछ लोगों के संग दिक्कत हो सकती है, तो एक वीक की वहाँ छुट्टी हो जाएगी। तो फोर्टी वन में से सेवन पहले ही माइनस कर लो, अगर सॉरी फिफ्टी वन में से सेवन पहले ही माइनस कर लो, फोर्टी फोर डेज़ बचते हैं, फोर्टी फोर डेज़ हमारे पास बचे। तो अब देख लो फोर्टी फोर डेज़ बचे हैं और हमारा एग्जाम पेपर टू का है। और ऐसा नहीं है कि सिलेबस बहुत ज़्यादा छोटा है, सिलेबस बहुत अच्छा खासा है। अगर हम बात करें तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सिलेबस है, बहुत लेंदी है। तो आप देख लो बहुत अच्छे से तैयारी करनी है। अगर थोड़ा भी आपको लगता है कि चांसेस हैं तो बिल्कुल तैयारी करनी चाहिए, उससे कोई दिक्कत नहीं है। आपको पेपर वन के रिजल्ट के लिए वेट नहीं करना चाहिए क्योंकि आपको और लोगों से टाइम खींचना है। फोर्टी फोर डेज़ या मान के चलो फोर्टी डेज़ तो सब बच्चे पढ़ेंगे, पर जो ये एक, एक वीक है या जो हमारे पास फिफ्टी वन डेज़ जो है पूरे, इनका जो मैक्सिमम यूटिलाइज कर लेगा वो रेस में सबसे ज़्यादा आगे होगा। अगर हम बात करें तो अगर हम बात करते हैं पैटर्न टू की, जो हमारा एसएससी का पैटर्न टू है, अगर उसकी बात करें तो उसमें कैलकुलेटर जो है हमारा वो अलाउड है। अगर कैलकुलेटर अलाउड है तो इससे आप ये सोच सकते हो कि न्यूमेरिकल तो आएंगे, न्यूमेरिकल आएंगे, वो भी अच्छे वाले न्यूमेरिकल आएंगे। अब देखो पहले क्या था, मेंस का पेपर हमने लिखा है, मेंस का पेपर लिखा है, आप देख सकते हो मेरे मेंस का मार्कशीट भी है। तो मेंस मैंने लिखा है, उसके हिसाब से मैं बता रही हूँ कि पहले क्या होता था कि आपके पास थ्योरी में पॉइंट्स लिख दिए, जितने पॉइंट लिखे उतने आपको मार्क्स मिल गए। लेकिन अब ये पेपर ऑब्जेक्टिव हो गया है। ऑब्जेक्टिव का सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है कि या तो आपको आंसर आता है या आपको आंसर नहीं आता है। अगर आता है तो आप फुल शॉर्ट मार्क्स ले जाएंगे। और अगर आप बात करें तो हंड्रेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे इसमें पे आपको, इस क्वेश्चन में आपको इस पैटर्न में जो हमारा हंड्रेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, हंड्रेड क्वेश्चन, ईच क्वेश्चन का मार्क्स जो है वो थ्री मार्क्स कैरी करता है। और अगर हम नेगेटिव मार्क्स की बात करें तो वन बाय थ्री है इसकी, मतलब माइनस वन हो जाएगा एक क्वेश्चन गलत होने पे, तीन मार्क्स तो गए गए और एक नेगेटिव हो जाएगा, मतलब एक क्वेश्चन गलत होने पे आपको चार नंबर का लॉस है।
फिर अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो ऑब्जेक्टिव टाइप में पैटर्न में है, हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, कैलकुलेटर अलाउड है, इसका मतलब न्यूमेरिकल अच्छे खासे पूछे जाएंगे। एक होता है गेट वाला कैलकुलेटर, वो वाला कैलकुलेटर नहीं जो आप बेसिकली यूज़ करते हैं कैलकुलेटर, वो वाला कैलकुलेटर अलाउड है। तो न्यूमेरिकल हो सकता है लेंथ भी पूछें। अगर मेंस के पेपर की बात करें तो पहले जो मेंस के पेपर होते थे, जैसे पहले मेंस के जो कन्वेंशनल पेपर था, तो ईएससी के ही कन्वेंशनल जो क्वेश्चंस होते थे, ईएससी के जो कन्वेंशनल क्वेश्चन होते थे, उन्हीं के बेसिस पे ये लोग क्वेश्चन पूछते थे, और जो एसएससी ने पहले पीवाईक्यू पूछे गए हैं उन्हीं के बेसिस पे। तो यही है, लेकिन थोड़ा सा पैटर्न चेंज हो जाएगा। अब आपको जो ईएससी है, ईएससी जो डिफरेंट एई जो स्टेट लेवल के जो एई के एग्जाम होते हैं और जो गेट है, गेट, इनके कॉम्बिनेशन को, इनके कॉम्बिनेशन ऑफ पीवाईक्यू को करके चलना पड़ेगा, क्योंकि गेट में जो है न्यूमेरिकल अच्छे पूछते हैं, लेकिन कॉन्सेप्ट वाले बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल न्यूमेरिकल भी नहीं पूछेंगे क्योंकि टाइम टेकिंग है। आप देख सकते हो गेट में सिक्सटी फाइव क्वेश्चन पूछते हैं और यहाँ पर आपको हंड्रेड क्वेश्चन पूछ रहे हैं, वो भी टू आवर्स के अंदर पूछ रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि एक क्वेश्चन में खो जाने वाले क्वेश्चन पूछ लेंगे। वहीं पे एई में जो हमारे न्यूमेरिकल आते हैं, फॉर्मूला बेस्ड न्यूमेरिकल या फिर थोड़े से जो थ्योरी के क्वेश्चन है उनको हम करते हुए दे लेंगे। और जो ईएससी के क्वेश्चन है, जैसे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन, और आजकल आपको देखने को मिलेगा कि इन क्वेश्चंस का चलन बहुत हो गया। जैसे आपने यूपीएससी में भी देखा होगा कि स्टेटमेंट्स दे देंगे, वन स्टेटमेंट, टू स्टेटमेंट और थ्री दे देंगे, और आपके पास ऑप्शन में होगा कि one correct, two correct, one two three all correct, या फिर only two correct, three correct, इस तरीके से। तो अब इसके लिए आपको इससे क्या पता चलता है कि आपको एक जो टॉपिक है उसके ऊपर हमारी डीप स्टडी होनी चाहिए। अब आप जो भी टॉपिक पढ़ोगे उसके ऊपर आपको डीप पढ़ना है। आपने जैसे कोई भी पॉइंट पढ़ा कि जो हमारा कंसोलिडेशन है वो क्या टोटल स्ट्रेस का फैक्टर है या फिर इफेक्टिव स्ट्रेस का फैक्टर है, या कंसोलिडेशन वाटर के निकलने से होता है या फिर एयर के निकलने, तो ये आपको पढ़ोगे, आप स्टेटमेंट पढ़ रहे हो तो ये नहीं है कि रटते हुए चलना है, उसके पीछे आपको उसकी रीज़न भी पढ़ते हुए चलना है। इससे क्या है, आपका जो स्टेटमेंट, जो असर्शन रीज़न वाला क्वेश्चन होता है, इनमें ही आपको बहुत हेल्प करेगा। तो आपको जो भी टॉपिक है उनकी डीप स्टडी करते हुए चलना है, ऐसा नहीं कि ऊपर ऊपर से देख लिया। वन लाइनर का ज़माना चला गया, अब जो है क्वेश्चन के लेवल बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहे हैं, वन लाइनर बहुत कम हो सकता है कि अगर हंड्रेड क्वेश्चन है तो आप मान लो टेन से फिफ्टीन के क्वेश्चन ईजी की तरफ करने के लिए पेपर को थोड़ा वन लाइनर क्वेश्चन दे देंगे, नहीं तो स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन अच्छे खासे जो है हमारे ईएससी के क्वेश्चन हैं, ईएससी के जो पीवाईक्यू हैं जिसमें स्टेटमेंट पूछे गए हैं या फिर one statement true, two statement true, all statement true, one two three correct, incorrect, ये जो वाले क्वेश्चन है जिसमें थ्योरी के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा लेंदी आते हैं, ये क्वेश्चन हमें ईएससी के पीवाईक्यू से करना है। तो वहीं पे अगर हम बात करते हैं तो ईएससी, गेट और एई को हम लेवल को लेते हुए चलना चाहिए हमें इसकी तैयारी में, इसको हम छोड़ नहीं सकते क्योंकि इन्हीं के अंदाजे पे एसएससी क्वेश्चन पूछेगा।
वेल, अगर हम बात करते हैं सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंस की, अगर हम सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंस की बात करें तो जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बताया कि अब आपने प्री के लिए इतना तो पढ़ाई है भाई, प्री, प्री के लिए पढ़ाई की है, छोड़ा तो है नहीं कुछ भी, तो बस अब आपको क्या करना है, ये ऐसे ऐसे सोच के ही चल रही है कि इतनी जल्दी डेट देने का मतलब ही यही है कि आपने प्री के लिए तो जितना पढ़ना था सब्जेक्ट पढ़ लिया है, अब आपको बस अपने क्वेश्चन की प्रैक्टिस करके ब्रशअप करना है। तो नोट्स रिवाइज करते हुए चलना है, जिस भी नोट्स से आपने पढ़ा है उनको रिवाइज करना है, जो टॉपिक आपके थोड़े से कमज़ोर हैं उनको बिल्कुल करते हुए चलेंगे। और पी वाई क्यू लगाने, किस किस के पी वाई क्यू लगाएंगे, ई एस सी के, गेट के। गेट के भी ये नहीं कि सारे अच्छे वाले बहुत ज़्यादा जो रिसेंट पूछेंगे वो नहीं, थोड़े प्रीवियस से भी प्रीवियस के पूछेंगे, जैसे 2010-15 तक के जो क्वेश्चन है जिसमें 1 मार्क्स के क्वेश्चन न्यूमेरिकल या जो थोड़े ईजी बेस्ड पे न्यूमेरिकल हैं गेट के, उनको करना है। एई के क्वेश्चंस को करना है, एई में भी अच्छे क्वेश्चंस पूछते हैं, तो ये इस लेवल को लेके चलेंगे ये। और ssc je में जो पहले मेंस के जो पी वाई क्यू हैं उनमें जो जल्दी हो सकते हैं, जो कुछ क्वेश्चन होते हैं जैसे सॉइल के कुछ क्वेश्चन होते हैं जिसमें गामा डी निकलवा लिया, गामा बल्क निकलवा लिया, तो ये क्वेश्चन क्या है कि कैल्सी की हेल्प से बहुत जल्दी हो जाते हैं। तो इन क्वेश्चंस को भी आपको करना है क्योंकि 3 मार्क्स का क्वेश्चन है तो इतना तो पूछेंगे, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस करने हैं, न्यूमेरिकल क्वेश्चन करने हैं, तो बिल्कुल आप अपने सक्सेस को पाएंगे। तो ये हमारे को कुछ ध्यान लेते हुए तैयारी में हमें इसको करते हुए चलना है। वहीं पर अगर हम सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंस की बात करते हैं तो कुछ सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंस की बात करें, अगर इसमें बात करते हैं तो कुछ कैटेगरी में डिवाइड कर लेते हैं। जैसे कि सबसे पहले सोम, तो ये जो इंपॉर्टेंस है सब्जेक्ट की मैं इस तरीके से बता रही हूँ कि कुछ जगह पे जो हमारे एई के मैंने प्रीवियस ईयर को देखा है और ईएससी को हम सबसे ज़्यादा लेके चल रहे हैं इसमें, क्योंकि एसएससी ईएससी को बहुत ज़्यादा फॉलो करती है। तो जैसे कि एक कैटेगरी में हमने सोम को रखा, आरसीसी को रखा, स्टील को रखा और हमने इसमें स्ट्रक्चर को रखा और एस्टिमेशन को रखा। जो एस्टिमेशन कॉस्टिंग वाला है एस्टिमेशन को रखा और यहाँ पे हमने स्ट्रक्चर को रखा। तो अगर हम इसमें भी बात करें तो सोम ईएससी के प्रीलिम्स में सोम से जितने नंबर क्वेश्चन आते हैं इसका अलग ही ताकत है। सोम से वो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछते हैं, जैसे कि हमारा प्रिंसिपल स्ट्रेस थ्योरी हो गया, कॉलम हो गया, कि हमारा जो थर्मल स्ट्रेस निकलवाते हैं, डिफ्लेक्शन में क्या चेंज आता है, जो हमारी फिक्स्ड बीम होती है, कंपोजिट बीम्स होती हैं, उनके वजह से इलोंगेशन कितना हुआ, ये वाले क्वेश्चन इनके इतने फेवरेट हैं। तो सोम का एक अलग ही वेटेज है। अगर हम इस कैटेगरी, ये जो फर्स्ट कैटेगरी में हमने सब्जेक्ट को दिया है, तो इसमें सबसे पहला नंबर हम सोम को देंगे और आरसीसी स्टील इक्वल ही इक्वलेंट है। जैसे कनेक्शन हो गया, बोल्ट वाला हो गया, शेयरिंग बियरिंग निकालने के लिए भाई कैल्सी दे रहे हैं तो इतने क्वेश्चन तो पूछेंगे ही पूछेंगे। आरसीसी में एल, एलएसएम हो गया, डब्ल्यूएसएम से, या फिर जो हमारे कॉलम में लोड निकालना होता है कि शॉर्ट कॉलम है, एक्सियल है, उसकी ई मिनिमम चेक करके जो पूरा लोड निकालते हो वो लोड वाला क्वेश्चन, ये वाले जो क्वेश्चन है एलएसएम हो गया या फिर टी बीम हो गया, ये जो क्वेश्चन है इनको बहुत पूछते हैं ये लोग। तो सोम सबसे ज़्यादा इस कैटेगरी में सोम को सबसे ऊपर हम देंगे। फिर आरसीसी और स्टील इक्विवेलेंट है। एस्टिमेशन में क्वेश्चन होते हैं जिसमें बुक वैल्यू वाले हो गए हमारे, स्क्रैप वैल्यू, डिप्रिसिएशन के जो क्वेश्चंस होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट मेथड से जो क्वेश्चन पूछते हैं, बिल्कुल इनकी पूछते हैं, अच्छे खासे तरीके से पूछते हैं। इनफैक्ट अगर इसमें आपको उसको भी इंक्लूड करना है तो वो ड्राई मोटार और सीमेंट वाले जो क्वेश्चन होते हैं, नंबर ऑफ ब्रिक्स कितने लगेंगे, सीमेंट कितना वेस्ट हुआ, ये सब जो क्वेश्चन है वो एस्टिमेशन में पूछे जाएंगे।
वहीं पे स्ट्रक्चर की अगर बात करते हैं तो स्ट्रक्चर में जैसे ट्रस के क्वेश्चन, जो ट्रस के क्वेश्चन होते हैं, हमारे फ्रेम्स के क्वेश्चन है, आईएलडी के क्वेश्चन है, ट्रस हो गया, फ्रेम्स हो गए, हमारे आईएलडी के जो क्वेश्चन है, ये सब जो क्वेश्चन है, और जो हमारा एसएफडी बीएमडी इसमें भी आता है और सोम में भी आता है, तो इन दोनों के जो क्वेश्चन है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब ट्रस में तो हमारा बहुत कम इतना वेटेज नहीं है, लेकिन जो वेटेज है वो हमारा गिना चुना है। एक तो हमारे आर्चेस पे जो हमारा थ्री हिंज आर्च है, जो हमारा थ्री हिंज आर्च है, ट्रस हो गया हमारा, फ्रेम्स हो गया जिसमें हमारा मेंबर का फोर्स निकालना होता है कि जो मेंबर है इसमें कितना फोर्स होगा, ये वाला क्वेश्चन। और आईएलडी का जो क्वेश्चन है ये एक इंपॉर्टेंट है। अगर हम वहीं पे दूसरी कैटेगरी की बात करें तो इस कैटेगरी में अगर मैं देना चाहूँ तो ये तो एक कैटेगरी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस कैटेगरी की अगर हम बात करें तो इसमें सबसे पहला हो गया हमारा soil, soil enviro, enviro, soil environment, और हमारा यहाँ पर अगर हम बात करें तो बीएमसी। तो बीएमसी जो है हमारे इसके स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन, सॉइल के स्टेटमेंट प्लस न्यूमेरिकल और एनवायरनमेंट के भी स्टेटमेंट प्लस न्यूमेरिकल। न्यूमेरिकल तो हमारा क्लोरीन का डिमांड पूछ लेते हैं, वाटर डिमांड पूछ लेते हैं, वहाँ पे सीवेज का, वाटर ट्रीटमेंट से रिलेटेड, और जो हमारा बायो बीओडी की वैल्यू निकालो जो डीयू सैचुरेटेड है या डी, ये वाले जो क्वेश्चन होते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो सॉइल, एनवायरनमेंट और बीएमसी ये तो तीनों ही, इस ये कैटेगरी तो तीनों सब्जेक्ट हमारे सबसे टॉप प्रायोरिटी में होने चाहिए। तो सोम, सॉइल, एनवायरनमेंट, बीएमसी ये तीनों बहुत ज़्यादा, ये चारों सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा टॉप प्रायोरिटी में होने चाहिए, इनके क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। वेल, अगर हम अगली कैटेगरी की बात करें तो अगली कैटेगरी में हमारा एफएम है, ओसीएफ है और एचएचएम है, जो हाइड्रोलिक मशीन्स होते हैं हमारे वो। तो अगर हम एफएम की बात करें तो इसमें सबसे ज़्यादा प्रेशर की वैल्यू को निकालने के लिए जो हमारा हॉरिजॉन्टल प्रेशर है और जो हमारा वर्टिकल प्रेशर है, ये वाले क्वेश्चन जो फोर्स की वैल्यू निकालनी होती है कि हॉरिजॉन्टल फोर्स कितना लग रहा है, वर्टिकल फोर्स कितना लग रहा है, ये वाले क्वेश्चन डिफरेंट डिफरेंट शेप्स पे ये वाले। ओसीएफ की बात करते हैं तो ओसीएफ का जो सिलेबस है वो कम है, लेकिन इससे क्वेश्चन जो है नंबर ऑफ क्वेश्चन अगर हम बात करते हैं तो एफिशिएंट चैनल पे जो क्वेश्चन हैं वो बहुत पूछे जाते हैं। सुपर क्रिटिकल, सब क्रिटिकल है, ये जो विड्थ कॉन्ट्रैक्शन वाले जो क्वेश्चन होते हैं कि हमारा हम्प आ गया तो उसके वजह से क्या क्वेश्चन है, ये वाले क्वेश्चन इसके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओसीएफ की बात करें सबसे छोटा सब्जेक्ट है, मतलब सबसे छोटा इसका सिलेबस है और इससे क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन इसके F M, H H M और इन तीनों को मिलाएं तो इसमें इसका वेटेज सबसे ज़्यादा है। फिर हाइड्रोलिक मशीन्स में जो है हमारा टर्बाइंस हो गया और जो हमारे पेल्टन टर्बाइन है या फिर हमारे पंप्स जो क्वेश्चन है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका भी सिलेबस इनके एफ एम के कंपेयर में कम है और इसकी वेटेज भी अच्छी खासी है। तो थ्योरी और न्यूमेरिकल के बेसिस पे दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले अगर हम अगली कैटेगरी में डालें तो ये कैटेगरी उतनी ही इंपॉर्टेंट है, जैसे सी पी एम पर्ट, कुछ सब्जेक्ट जो है, जो सी पी एम पर्ट जो हमारा होता है, सी पी एम हो गया हमारा, मतलब कंस्ट्रक्शन एंड मैनेजमेंट में इसको इंक्लूड कर लो, सी पी एम पर्ट, और जिसमें हमारे मैनेजमेंट के टूल्स आ जाते हैं, तो सी पी एम पर्ट हो गया हमारा। और फिर हमारा सर्वे है, सर्वे और हाइड्रोलॉजी एंड इरिगेशन, इरिगेशन है, इरिगेशन की बात करते हैं तो सिलेबस में जो इसका वेटेज है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज होता जाता है इन कंपेयर टू हमारे और सब्जेक्ट से। तो इरिगेशन और हाइड्रोलॉजी, हाइड्रोलॉजी से तो एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जो क्वेश्चन हम अगर बात करें तो वो ये वाला क्वेश्चन होगा जो हमारा ट्राइंगल बेसिस पे बनता है और हाइड्रोग्राफ बनाते हैं, और इसमें हमें या तो एरिया गिवन होगा, कोऑर्डिनेट्स गिवन होंगे, हमें रन ऑफ निकालना होता है, तो कितना यूनिट रन ऑफ हुआ, तो जो हमारे हाइड्रोग्राफ पे क्वेश्चन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। या फिर जो हमारा मिसिंग रेनफॉल का क्वेश्चन है या फिर हमारा एवरेज रेनफॉल का क्वेश्चन है, इन तीन चार कैटेगरी से ही बस हाइड्रोलॉजी में क्वेश्चन आता है। वेल वहीं पे इरिगेशन में अच्छे खासे एफिशिएंसी पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं डेप्थ निकालने के लिए, हाइड्रो डैम्स पे भी अब क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इरिगेशन भी एक इंपॉर्टेंट है। सी पी एम पार्ट में जो हमारा एस्टिमेटिंग टाइम के लिए जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अगर उन्हें थोड़ा सा लेवल ऑफ डिफिकल्टी इंक्रीज करना तो एस्टिमेटिंग में ये वाला जो क्वेश्चन होता है सी पी एम पार्ट में, जिसमें हमें वेरिएंस निकालना है, एस्टिमेटिंग एस्टिमेटेड टाइम तो निकालना निकालना है, वेरिएंस निकलवा सकते हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन निकलवा सकते हैं और पूछ सकते हैं कि कितनी प्रोबेबिलिटी है या फिर जेड की वैल्यू क्या होगी अगर इतनी प्रोबेबिलिटी है। तो ये वाला क्वेश्चन जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सर्वे में तो सबको ही पता है, सर्वे का थ्योरी भी इंपॉर्टेंट है, थियोडोलाइट और ये सब थ्योरी के पॉइंट्स भी इंपॉर्टेंट है। चलो वहीं पे न्यूमेरिकल में बात करें तो fore bearing, back bearing, included angle वाला या फिर लैटिट्यूड डिपार्चर वाले क्वेश्चन निकालने के लिए ये जो कुछ क्वेश्चन है हमारे, या फिर हमारे जो टैकोमीटर के क्वेश्चन होते हैं जिसमें ट्राइंगल जो हमारा राइट एंगल ट्राइंगल से हाइट एंड डिस्टेंस से, से वो जो सिमिलर ट्राइंगल से सॉल्व होते हैं, ये वाले क्वेश्चन हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की, तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा ट्रांसपोर्टेशन। ट्रांसपोर्टेशन में भी एक हमारा हो जाता है हाईवे, जिसमें हम सबसे पहला अगर हम हाईवे दें, फिर हमारा रेलवे, रेलवे भी बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है अब आजकल, इसको भी बहुत ज़्यादा वैल्यू दे रहे हैं, इसकी भी मास डिस्ट्रीब्यूशन अच्छे खासे लेवल पे है। और एक हमारा होता है एयरपोर्ट। एयरपोर्ट पे तो गिना चुना क्वेश्चन है। एयरपोर्ट में एक हमारा अगर क्वेश्चन आना है इसका न्यूमेरिकल का, तो जो हमारा करेक्शन की वजह से होता है कि एलिवेशन का करेक्शन, टेम्परेचर का करेक्शन और हमारा जो ग्रेडियंट का करेक्शन है, इसकी वजह से जो क्वेश्चन आता है, हमारा रनवे लेंथ में क्या करेक्शन होगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है एयरपोर्ट से, या फिर इसकी थोड़ी बहुत थ्योरी पूछेंगे। लेकिन अगर हम हाईवे की बात करते हैं, हाईवे की बात करते हैं तो ज्योमेट्रिक डिज़ाइन इसका सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसको हम मिस नहीं कर सकते। ज्योमेट्रिक डिज़ाइन की बात करते हैं, इसमें एसएसडी हो गया, ओएसडी हो गया, हमारा ट्रांजिशन लेंथ हो गई, समिट कर्व हो गया, वैली कर्व हो गया, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। वहीं पर अगर हम रेलवे की बात करते हैं तो रेलवे में भी अब ये लोग पूरा कैंटेड एफिशिएंसी पूछते हैं। ये हमारा जो फॉर्मूला होता है कि इतने गॉज है तो इस वाले गॉज पे हमारा G square upon one twenty seven R जो क्वेश्चन था हमारा, ये वाले क्वेश्चन पूछते हैं कि गॉज है तो कितना मार्टिन्स फार्मूला के बेसिस पे जो हम पूरा डिज़ाइन करते हैं अपने, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछते हैं, कैंटेड एफिशिएंसी से क्वेश्चन पूछते हैं। वहीं पे अगर हम बात करते हैं तो नेगेटिव सुपर एलिवेशन जो है हमारा क्रॉसिंग की वजह से, और इसकी थ्योरी तो है ही इंपॉर्टेंट। तो जितना हम हाईवे को अब इंपॉर्टेंस देते हैं, रेलवे का सिलेबस थोड़ा सा डिफाइंड है, जो ईएससी में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आए उन्हीं टॉपिक को टच करता है एसएससी और उससे रिलेटेड क्वेश्चन हमारे अब ये मेंस में पूछ सकता है। पहले के जो मेंस जो कन्वेंशनल होता था उसमें हमारा कुछ ही टॉपिक थे, लेकिन अब हो सकता है कि भाई ये ऑब्जेक्टिव में पूछ रहे हैं तो बहुत ज़्यादा वास्ट तरीके से टच करें पॉइंट्स को। जैसे स्टील में हमारा प्लास्टिक एनालिसिस है, वो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। प्लास्टिक एनालिसिस में हमारा जो पूरा स्ट्रक्चर दे देगा और निकालना पड़ेगा कि हमारा प्लास्टिक मोमेंट की वैल्यू क्या होगी। फिर वहीं पे एक क्वेश्चन आता है कि न्यूट्रल एक्सिस के जैसे हमारा I section हमें दे दिया है तो I section है तो सेंट्रॉयड, एक तो हमें इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना होगा, इसका एक हमें न्यूट्रल एक्सिस कहाँ लाई करता है वो निकालना पड़ेगा। अगर हमारा ये सिमेट्रिकल है तो न्यूट्रल एक्सिस पर लाई करेगा, अनसिमेट्रिकल है तो कहाँ लाई करेगा, ये सब जो वैल्यू है ये वाले क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि केएलसी दे रहे हैं तो अच्छे खासे न्यूमेरिकल पूछेंगे। तो अब हमने क्या डिसाइड किया है कि हम किस तरीके से प्रिपेयर करेंगे। तो भाई जैसे हमने देखा कि पी वाई क्यू लगाने, तो हमने अब सोचा है कि जैसे हमने सबसे पहले सॉइल एनवायरनमेंट बीएमसी सोम इनको लेके चलेंगे। तो सबसे पहले हम सॉइल को स्टार्ट करेंगे, उसके टॉपिक को रिवाइज़ करेंगे, जो उसमें सबसे ज़्यादा टॉपिक्स पूछे जा रहे हैं उन टॉपिक्स को रिवाइज़ करेंगे उसी दिन, और उसके जो पी वाई क्यू हैं नंबर वाइज लगाते चलेंगे। सबसे पहले हम ए लेवल के पी वाई क्यू लगाएंगे, फिर ई एस सी के जितने भी स्टेटमेंट और न्यूमेरिकल्स हैं उनको लगाएंगे, और फिर गेट के न्यूमेरिकल्स को लगाएंगे। तो उस टॉपिक के जितने भी क्वेश्चन हैं उनको पूरा हम करते हुए चलेंगे, एक भी चीज़ को छोड़ते हुए नहीं जाएंगे कि अगर पेपर टू में हमारा कोई भी टॉपिक जो हमने पढ़ा है उससे तो क्वेश्चन छूटने बिल्कुल नहीं चाहिए। इस तरीके से हम करते हुए चलेंगे। तो सबसे पहले सॉइल को लेंगे, प्री के लिए आप सबने पढ़ा ही है तो ऑब्वियसली ऐसा नहीं है कि हमें पूरा फिर से पढ़ना है, जो टॉपिक हमारे मिस आउट हो रहे हैं हम उनको करते हुए चलेंगे। आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि कौन से टॉपिक को आपको लगता है कि मिस आउट है, हम उस पर सबसे पहले वीडियो बनाएंगे। तो प्री के लिए हमने पढ़ा ही है तो उसको हम प्रायोरिटाइज़ करेंगे, सब्जेक्ट को प्रायोरिटाइज़ करेंगे, उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़ेंगे, ए जे ई, ए ई गेट और ई एस सी लेवल के क्वेश्चंस लगाएंगे। फोर्टी डेज़ तक तो सब पढ़ेंगे, मैंने आपसे पहले भी बोला था फोर्टी डेज़ तो सब पढ़ेंगे, लेकिन जो ये पूरे फिफ्टी वन डेज़ का इसका फ़ायदा उठा ले जाएगा वही वही सिलेक्शन सबके सबसे ज़्यादा पाएगा। तो सिलेक्शन के लिए ऑलमोस्ट कोशिश करिए फिफ्टी वन डेज़ भी नहीं होते हैं तो फोर्टी नाइन डेज़ तक तो पहुँचे ही पहुँचे, बिल्कुल कुछ भी मिस नहीं करना है, सब कुछ पढ़ते हुए चलना है। क्योंकि इन क्वेश्चन इन वाले पेपर में क्या होता है कि आप ज़्यादा डीप नहीं जा सकते, क्योंकि हंड्रेड क्वेश्चन पूछ रहे हैं भाई, आपको भी सोचना है कि बहुत डीप तो नहीं पूछेंगे, हंड्रेड क्वेश्चन पूछ रहे हैं भाई तो, और वो भी टू आवर्स ही दे रहे हो तो भाई टाइम भी लिमिट दे रहे हो, तो इसका मतलब क्या है कि बहुत जैसे हमें सर का जो समुद्र है उसमें डीप नहीं जाना है, हमें उसका कवरेज एरिया ज़्यादा, जो हमारा कंटूर है, ये जो हमारा कवरेज एरिया है, ये जो हमारा सरकमफेरेंस है, इसकी रेडियस है वो ज़्यादा होनी चाहिए। हमें कवरेज एरिया ज़्यादा कवर करना है कि अगर इस टॉपिक से कोई भी ईजी क्वेश्चन आ गया तो हमसे मिस आउट नहीं होना चाहिए कि शिट ये हम भूल गए थे। इस तरीके से कुछ भी नहीं होना चाहिए, हमारा क्वेश्चन एकदम कवर होना चाहिए। और आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि हमें किस सब्जेक्ट से स्टार्ट करना चाहिए। हम सॉइल सोच रहे हैं, लेकिन आपको जो लगता है आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि किस सब्जेक्ट से स्टार्ट करें, किस टॉपिक को आपको लगता है कि कवर करना चाहिए सबसे पहले। सबसे पहले दस दिन के अंदर हमें वो टॉपिक कवर कर लेने चाहिए जो आपको लगता है कि जिस भी सब्जेक्ट के जो टॉपिक आपके बिल्कुल नहीं हुए हैं या फिर आपको उनमें थोड़ा सा भी डाउट हो उनको करते हुए चलेंगे। फिर इसी अप्रोच से हम सारे सब्जेक्ट को एंड तक कवर कर लेंगे। एंड में जाते जाते सारे सब्जेक्ट के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, तो उनको रिवाइज करते हुए बिल्कुल मेहनत के संग पेपर 2 को निकालना है। अगर आपको लगता है कि इसके अलावा कोई और स्ट्रेटेजी होनी चाहिए या हमें किसी और पॉइंट को इंक्लूड करना चाहिए तो फील फ्री टू कमेंट। बिल्कुल आप अपने कमेंट रखिएगा, हम बिल्कुल उसको देखेंगे। अगर हमें लगेगा कि बिल्कुल हम इसको कर सकते हैं तो इसको इंक्लूड करते हुए हम अब आगे की स्ट्रेटेजी बनाएंगे। Till then thank you so much and all the best for the results. Keep practicing और बिल्कुल लग जाइए, दिन ज़्यादा नहीं बचे हैं। Thank you so much.